Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Robo Vacuum Cleaner का मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस। आप सभी फ्रेंड की रिक्वेस्ट थी कि मैं उसके बारे में आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ। आज का वीडियो कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, अपने पर्सनल यूज़ के लिए मैंने इसे खरीदा है और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस क्या रहा, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी रहा वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा, आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
मेरा ये Robo Vacuum मैक्ट्रोनिक ब्रांड का है। ये एक इंडियन कंपनी है जो इंडिया में ही इस तरह के रोबो असेंबल करती है। तो चलिए पहले इसको अनबॉक्स करके आपको दिखा देती हूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें आई हैं, और तो आपको भी आइडिया लग जाएगा कि हमें इसमें क्या चीज़ें मिलती हैं और किस तरह से उन्हें असेंबल किया जाता है। पैकेजिंग आप देख ही सकते हैं काफ़ी अच्छी है। मैंने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से इसे परचेज़ किया तो काफ़ी अच्छे डिस्काउंट मुझे मिल गए थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं model number laseron S9 pro है ये। ये इनका हाई एंड मॉडल है और लेटेस्ट भी, तो यही मैंने परचेज़ किया है ताकि सारे जो फीचर लेटेस्ट आए हैं वो मुझे मिल पाएँ। इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेने का मेरा जो मोटिव था वो था इसका प्राइस और इसके फीचर्स। इस मॉडल में जो फीचर्स हैं वो अगर आप किसी और ब्रांड में चेक करेंगे तो उसका प्राइस आपको फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड पड़ेगा, जबकि ये उसके आधे प्राइस पर हमें मिल जाता है और फीचर्स सारे वही हैं जो हाई एंड मॉडल में आते हैं। तो इसलिए मैंने इसको परचेज़ किया, काफ़ी रिसर्च की, उसके बाद ही मैंने इसको सेलेक्ट किया था। तो सबसे पहले जब हम बॉक्स खोलते हैं तो इसके अंदर इस तरह से ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिल जाता है, वारंटी कार्ड है, साथ ही इसमें आपको फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन मिल जाते हैं जो कि आपको कभी कोई प्रॉब्लम होती है तो इनको रीड करके आप उन प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर पूरा एक बुकलेट दी हुई है जिसमें काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि हमें प्रॉब्लम आ सकती है तो उनको आप सॉल्व कर सकते हैं। अब देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें मिली हैं। सबसे पहले हमें मिल जाता है ये चार्जर। ये एक एडॉप्टर चार्जर टाइप है, सिंपली मार्केट में मिल जाता है इनकेस ख़राब होता है तो। और इसके साथ ही है ये है मेन बॉडी जो कि काफ़ी हेवी लग रही थी। अब इसको ओपन करके मैं आपको दिखाऊंगी। नेक्स्ट आता है ये चार्जिंग डॉक जिसके साथ हम चार्जर को अटैच करते हैं और इसी के थ्रू हमारा ये मशीन चार्ज होती है। तो ये चार्जिंग डॉक है। इसके बाद यहाँ पर हमें मिल जाता है एक रिमोट। इसको आप मैनुअली और वाईफाई के थ्रू दोनों तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। सेल भी दिए हुए हैं। ये हैं साइड ब्रश, तो इसमें दो साइड ब्रश आ जाते हैं इस तरह के, ये मेन यूनिट के साथ अटैच होंगे। साथ ही इस तरह का एक कटर मिलता है जिससे आप इसमें हेयर वगैरह कट कर सकते हैं। ये है कॉम्बो डस्टबिन यूनिट और इसमें आप इस तरह से मॉप भी कर सकते हैं। ये कॉम्बो वाला है, इसमें ड्राई डस्ट भी कलेक्ट होती है, साथ ही इसमें इस तरह का ये डस्टर भी है और एक इसमें ड्राई डस्टबिन आता है जो कि बड़े साइज़ का है। अभी मैं आगे आपको बता दूंगी उसके साइज़ वगैरह क्या हैं। तो सबसे पहले ये मेन यूनिट को हम देख लेते हैं किस तरह की है ये। तो ये हमने इसको हटा दिया है और यहाँ पर आप जब इसको ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पे दो बटन दिखेंगे, जिसको आप मैनुअली भी प्रेस करके इसको चार्जिंग डॉक तक पहुँचा सकते हैं। इंस्ट्रक्शन आप मशीन के थ्रू नहीं दे सकते, उसके लिए आपको रिमोट का यूज़ करना पड़ेगा या वाईफाई से ऐप के थ्रू से कंट्रोल करना पड़ेगा। इसकी बैक साइड में अगर हम देखते हैं तो दो इस तरह के व्हील आ जाते हैं बड़े-बड़े और एक छोटा व्हील फ्रंट में आप देख रहे हैं, ये थोड़ा सा उस तरह का है जो चारों तरफ मुड़ता है। यहाँ पर ये रोलर ब्रश आ जाता है, इसको भी आप ओपन करके इसको क्लीन कर सकते हैं और जो हमारे पास कटर है, अगर कोई हेयर स्टेन इसमें फंस जाता है तो उसको आप क्लीन कर सकते हैं। एक ये जो डस्टबिन है ये इसमें लगा हुआ है, ये ड्राई डस्टबिन है और उसका साइज़ लगभग 600 हंड्रेड एम एल के आसपास है, तो काफ़ी अच्छे साइज़ का ये है। तो ये है इसकी बैक साइड और यहाँ पर अभी साइड ब्रश मैंने इंस्टॉल नहीं किया, वो भी मैं करूँगी, आपको दिखाऊँगी। तो इस तरह से ऊपर से इस तरह से दिखता है ये और ये है इसका बम्पर जिसके थ्रू ये सेंसर करता है, फ्रंट में कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है उससे टकराता नहीं है और मशीन डैमेज नहीं होती है। तो सबसे पहले इस तरह से ये चार्जर मैंने लगा दिया है और अब देखिए इसमें दो लाइट आ गई हैं। तो बस इस तरह से यहाँ से प्रेस करके भी आप इसको चार्जिंग यूनिट तक भेज सकते हैं। जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम ऑपरेट किया था तो ये चार्ज था, 50% चार्ज था, तो ये आराम से काम करना शुरू कर रहा था। तो ये फर्स्ट टाइम ही है जब इसको हम ऑपरेट कर रहे हैं। अभी मैंने इसका मैप वगैरह नहीं इंस्टॉल किया है। फर्स्ट टाइम पे इसको फुल्ली चार्ज करने के बाद आप अपने फ़ोन पर ऐप डाउनलोड कर लें और जब ये फुल्ली चार्ज हो जाए तब आप स्मार्ट क्लीनिंग इसकी स्टार्ट करें। ये आपका फ्लोर तो क्लीन करेगा ही, साथ ही आपके घर का जो मैप है वो भी एक बार में सेट कर देगा कि कहाँ पे कौन सा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कहाँ पे जा सकता है, कहाँ पे नहीं जा सकता है। वो सारी चीज़ें आप फर्स्ट टाइम एक रॉ जो मैप होता है वो इसको बनाने दें। उसके बाद आप उसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। जैसे मेरा दो बेड के नीचे ये चला जाता है, एक बेड का तो हाइट कम है तो वहाँ नहीं जाता है, तो खुद ही वो वहाँ से आ, बाहर निकल आता है। बट जैसे सोफ़े के एक तरफ ये पहले जा रहा था, एक साइड नहीं जा पाता था, तो वो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार वो अटक जाता है, तो उसको आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। इसी तरह मैंने दो रूम में बेड में इसको रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है, बेड के नीचे नहीं जाने देती हूँ क्योंकि वहाँ पर वो जाता है, बट कई बार ऊपर से कोई प्लैंक होता है उसमें वो अटक जाता है, तो मैं उसको जाने नहीं देती हूँ। पर फर्स्ट डे जब इसने मैप बनाया था तो ये पूरा बेड के नीचे अच्छे से घूम कर आया था। और सफाई आप देख सकते हैं ये जेड एंड वाई पैटर्न में करता है और काफ़ी अच्छी सफाई करता है। वैक्यूमिंग बहुत अच्छे से होती है। अगर आप इसको रेगुलर बेस पे क्लीन करते रहेंगे, इसके हेपा फिल्टर जो इसके अंदर हैं वो क्लीन होते रहेंगे, तो ये बहुत अच्छी क्लीनिंग करता है। इसकी मेंटेनेंस बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको ऐसे ही क्लीनिंग के बाद छोड़ देंगे, इसका डस्टबिन एम्प्टी नहीं करेंगे, तो हो सकता है आपकी क्लीनिंग जो Efficiency है इसकी वो कम होती जाएगी डे बाय डे।
तो आपको पहले से ही ध्यान रखना है डे वन से कि जब भी ये क्लीनिंग कंप्लीट करता है आपको उसको अच्छे से क्लीन करके रेडी करके रखना है ताकि नेक्स्ट डे जब आप इसको यूज़ करें तो ये अच्छे से परफॉर्म करे। सरफेसेस की अगर बात करूँ तो ये वुडन सरफेस पे मॉपिंग बहुत अच्छी करता है, बट जहाँ पर आपको टाइल्स मिलती हैं जो थोड़ी सी स्लिपरी होती हैं उसको क्लीन करने में इसको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। उतना परफेक्ट पोछा आप नहीं एक्सपेक्ट कर सकते इससे। साथ ही जैसे किचन की टाइल्स से मैंने आपको अभी इससे पहले वाली क्लिप में आपने देखा होगा वो थोड़ी सी रफ़ है तो उसमें ये बहुत अच्छे से करता है। साथ ही वुडन फ्लोरिंग में वैक्यूमिंग और पोछा दोनों बहुत अच्छे से करता है, आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पर। और अच्छे से कोने कोने में जाके पहले ये आउटर सरफेस को क्लीन करता है, उसके बाद इनर सरफेस को जिगजैग वे में क्लीन करता है। तो कोई भी कोना ऐसा नहीं कि छूटता है, अच्छे से हो जाता है। अगर आपने कारपेट बिछाया हुआ है या थोड़ा सा अनइवन है आपकी सरफेस, जैसे यहाँ पे बेडरूम और लिविंग रूम के बीच का जो पोर्शन है उसमें हल्की सी एक पट्टी लगी हुई है तो थोड़ा सा ऊंचा हो जाता है, इसको भी ये ईजिली क्रॉस कर देता है। और इसके रास्ते में कोई हल्का ऑब्जेक्ट आता है तो उसे ये अपने साथ खींचता हुआ लेके जाता है, जैसे आप स्लीपर्स को देख रहे हैं यहाँ पे। तो जब भी क्लीनिंग शुरू करते हैं तो पूरा सरफेस आपको इसके लिए खाली छोड़ना होता है, तभी वो अच्छे से क्लीन कर पाएगा। यहाँ पे टाइल्स हैं तो यहाँ पे इसकी वैक्यूमिंग भी उतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए, और इसमें जो मॉपिंग है वो मुझे नहीं पसंद आती है टाइल्स के ऊपर। एक्चुअली कुछ दाग वगैरह ये छोड़ देता है थोड़ी-थोड़ी जगह पर। इस केस में मैं यही कहूँगी कि वेट मॉपिंग के लिए आप इसमें ज़्यादा उम्मीदें ना लगाएं, लेकिन वैक्यूमिंग बहुत अच्छी करता है। वेट मॉप भी कर देता है, बट डिपेंड करता है आपका सरफेस कौन सा है। रेगुलर जो क्लीनिंग है उसको अच्छे से करता है, ड्राई और वेट दोनों ही। बट इन केस जैसे बरसात है, थोड़े से गीले पैर आ गए, उनके निशान जो हो जाते हैं जिनमें थोड़ा सा रगड़ना पड़ता है, वो काम ये नहीं कर पाएगा। कहीं कहीं कर देता है, कहीं कहीं पे छोड़ देता है, तो इस तरह का रहता है। जब मैंने फर्स्ट डे से इंस्टॉल किया था तो मैंने प्रॉपर वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा पता नहीं था। मैं अभी जस्ट एक्सपेरिमेंट कर रही थी और मुझे ये भी नहीं आइडिया था कि मैं इसे आगे जाके रिव्यू करूँगी, बट आप लोगों की रिक्वेस्ट थी तो आज मैं आपको ये प्रॉपर दिखा रही हूँ कि किस तरह से क्या चीज़ें हैं इसमें। तो जो आप यहाँ पर ये डस्टबिन देख रहे हैं, ये वाला इसका कॉम्बो वाला है, यानी कि इसमें वेट और ड्राई दोनों ही स्लॉट हैं। तो इसमें वाटर टैंक भी है और ड्राई डस्ट के लिए भी है। इसके ऊपर ये मॉप क्लोथ जो है उसे हम इस तरह से अटैच करते हैं, साइड में इस तरह से लगा हुआ है, इसका हुक बना हुआ है, तो इसमें अटैच कर देंगे। और वेलक्रो भी है तो बहुत अच्छे से ये चिपक जाता है। तो ये देखिए इस तरह से आप इसको सेट कर दें तो ये रेडी हो गया है। इसमें पानी फिल करने के लिए यहाँ पर ये स्लॉट दिया हुआ है, इसमें डेढ़ ग्लास तक पानी आ जाता है, बट मैं इसको वन ग्लास इसमें फिल करती हूँ, ओवरफ्लो नहीं करना है, अदरवाइज़ फिर पानी बाहर निकल जाता है। तो ये इसको ओपन करके आप इस तरह से इसमें पानी फिल कर सकते हैं।
इसके वाटर टैंक की कैपेसिटी 350 ml है, तो इतना पानी आप इसमें फिल करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से इसको अच्छे से लॉक कर देंगे ताकि पानी बाहर नहीं निकले। तो बस ये रेडी है मॉप करने के लिए। दूसरा जो बिन है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मशीन के साथ लगा हुआ आया था, तो इसको यहाँ से आप जब ओपन करेंगे तो ये है पूरा बिन और ये 600 ml का है। काफ़ी अच्छी कैपेसिटी है, पूरा घर अच्छे से क्लीन करने के बाद भी ये फिल नहीं होता है, तो आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं पूरे घर के लिए। और यहाँ पर इस तरह से ये फ़िल्टर लगे हुए हैं, हैपा फ़िल्टर है इसमें, 5 लेयर हैपा फ़िल्टर। इसको आपको पानी से नहीं क्लीन करना है, जस्ट ड्राई क्लीन इसको करना है। ब्रश दिया हुआ है उससे ऊपर वाला जो ये फ़िल्टर है इसको आप टाइम टू टाइम निकाल कर क्लीन करके ड्राई करके फिर रीयूज़ कर सकते हैं। और इसको लगाना और निकालना काफ़ी ज़्यादा आसान है, काफ़ी सिंपल है ये। और यहाँ पे जो डस्ट कलेक्ट होती है उसको आप डस्टबिन में खाली कर दें, उसके बाद ड्राई क्लोथ से आप इसे क्लीन करके दोबारा यूज़ कर सकते हैं। तो रेगुलर बेस पे जस्ट इतना ही मेंटेन करना होता है इसको। और जो मॉपिंग वाला क्लोथ है उसको आपको क्लीन करके ड्राई कर देना है और नेक्स्ट डे फिर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और वाटर अगर उसमें ख़त्म हुआ है तो आप उसको फिल कर लें। तो इस तरह से बस सिंपल सा इसका मेंटेनेंस है, वही आपको करना है। इसमें जो डस्ट कलेक्ट होती है उसको एम्प्टी करना है। तो चलिए अब आपको बताती हूँ उसको मशीन के साथ कैसे लगाना है। यहाँ पर तो सिंपल है, इस वाले में जो मॉप हेड है वो नीचे की तरफ ही रहेगा और बस इसको इस तरह से इंसर्ट कर देना है। आपको मशीन को उठाना भी नहीं है। यहाँ पे जस्ट ये बटन है, इसको पुश करेंगे और बाहर को लेंगे तो ये आराम से निकल जाता है। ये देखिए इस तरह से। और इसी तरह डालते टाइम भी आपको ये ध्यान रखना है। और दूसरा वाला जो बिन है उसका भी आप इस तरह से ध्यान रखें, जो कि प्रिंटेड है जहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं उसको ऊपर की तरफ रखना है और इस तरह से इसको भी आप बहुत ही ईजीली इसमें इंसर्ट करके इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें स्लॉट बने हुए हैं, बहुत ही ईजीली अंदर स्लाइड हो जाता है। तो आप देख ही सकते हैं बहुत सिंपल तरीके से जस्ट इस बटन को हल्का सा प्रेस करके आप इसको इंसर्ट भी कर सकते हैं और इसे निकाल भी सकते हैं। इसके साथ ही इस तरह का एक ब्रश और कटर मिल जाता है जिसकी हेल्प से कोई भी थ्रेड वगैरह जो रोलर ब्रश में फंस जाते हैं या साइड ब्रश में फंस जाते हैं उसको आप कट करके निकाल सकते हैं। साथ ही हैपा फ़िल्टर को भी क्लीन करने के काम में आता है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ मशीन को बैक साइड से कि इसमें किस तरह से बाल वगैरह फंस जाते हैं। यहाँ पर इसको मैंने बहुत टाइम से क्लीन नहीं किया है, वो प्रॉपर वाला जो क्लीन होता है डस्टबिन एम्प्टी करना और मॉप को क्लीन करना, वही मैं रेगुलर बेसिस पे करती हूँ। यहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा बाल वगैरह फंस जाते हैं तो खुद ही ये आपको बता देगा कि इसके साइड ब्रश क्लीन करने हैं या रोलर ब्रश क्लीन करना है। इस तरह से इंस्ट्रक्शन इसमें खुद से आ जाते हैं वॉइस के थ्रू। बट इसको अगर बहुत ज़्यादा आपको गंदा लगता है तो आप इसको वीकली बेसिस पे निकाल कर इस तरह से प्रॉपरली क्लीन कर सकते हैं। तो डस्ट वगैरह इसके थ्रू भी अंदर जाती है तो थोड़ी बहुत बाहर भी लगी रहती है। ये देखिए आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे डस्ट।
और इस रोलर ब्रश में मैंने बहुत दिनों बाद इसे आज निकाला है। रेगुलर बेसिस पे इसको ज़रूरत नहीं पड़ती है निकालने की। तो इस पर आप देख ही सकते हैं कितने सारे बाल वगैरह लगे हुए हैं। तो इनको अगर आप रेगुलर बेसिस पे क्लीन करते रहते हैं तो आपका रोलर ब्रश भी बहुत अच्छे से काम करता है और वैक्यूम भी इजीली हो पाता है। तो क्लीनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी भी चीज़ को अगर आप रखते हैं उसकी प्रॉपर मेंटेनेंस होती है तो वो अच्छे से परफॉर्म करता है। तो ये इस ब्रश की हेल्प से इनको क्लीन करना और निकालना काफ़ी ईजी हो जाता है। एक बार आप ये क्लीन कर लें, उसके बाद इसको अगेन लगा कर इसको यूज़ कर सकते हैं। साइड ब्रश को भी निकालना और लगाना काफ़ी ज़्यादा इजी होता है। इसमें लेफ़्ट एंड राइट लिखा हुआ है, तो जो वाला ब्रश जिस साइड का है उसी साइड आपको लगाना होगा। और यहाँ पर ये छोटा सा स्लॉट दिया हुआ है, जस्ट इसमें आपको पुश करना है अच्छे से ताकि ये टाइटली इसमें फिट हो जाए। ये देखिए इस तरह से। फिर ये जब मशीन चलती है तब ये रोल करते हुए जो बाहर का कबाड़ा है उसे अंदर की तरफ लेकर आते हैं ताकि वो वैक्यूम हो पाए। तो जिस तरह से झाड़ू काम करता है, ये छोटे छोटे दो झाड़ू हैं इसमें। तो ये देखिए इसको बहुत ही ईजीली निकाल भी सकते हो और प्रेस इसको आप ड्राई क्लोथ से इस तरह से पोंछ कर रख सकते हैं। यहाँ पर आप काफ़ी जगह इस तरह की रेड लाइट देखते हैं। ये इसमें लडार नेविगेशन सिस्टम है जिसके थ्रू ये पूरा मैप बहुत एक्यूरेटली बना पाता है। तो इसके काफ़ी जगह आप देखेंगे इस तरह से है। फ्रंट में इस तरह का ये जो बम्पर है ये भी सपोर्ट करता है, साथ ही नेविगेशन में हेल्प करता है। ये किसी भी चीज़ से इसको टकराने नहीं देता है। यहाँ पे सेंसर्स लगे होते हैं तो कोई भी ऑब्जेक्ट अगर सामने आता है तो वो पहले ही सिग्नल दे देता है कि सामने कोई चीज़ है उसे हटा दे, या फिर ये अपना रास्ता ही बदल देता है। तो काफ़ी स्मार्ट है इस मामले में। मैं इसको ऐप के थ्रू ही ऑपरेट करती हूँ, मुझे ज़्यादा कन्वीनियंट वो लगता है। तो यहाँ पर जो येलो पैच आप देख रहे हैं वो मेरे मास्टर बेडरूम का लेआउट है। तो यहाँ पर आप रूम वाइज भी सेलेक्ट कर सकते हैं या पूरा मैप एक साथ भी इसे फॉलो करवा सकते हैं। तो उसमें आप रूम सेलेक्ट कर लें कि फर्स्ट इस रूम में जाना है, सेकंड इसमें जाना है, इस तरह से भी आप इसको इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। तो ये मैप अभी मैं आपको सिर्फ एक रूम का दिखा रही हूँ। तो ये येलो वाला पोर्शन है जो कि मेरे मास्टर बेडरूम का है। तो यहाँ पे आप रूम वाला सेलेक्ट करेंगे तो एक रूम को सेलेक्ट करके आप गो करेंगे तो ये इसी रूम को क्लीन करेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सारा ब्लैक हो गया, सिर्फ येलो वाला हाईलाइटेड है। तो देखिए ये निकल चुका है डॉग से। अभी ये पूरा रूम क्लीन करेगा ये वाला। ड्राई या वेट दोनों ही क्लीनिंग में ये सबसे पहले आउटर सरफेस को क्लीन करता है। तो पूरा एक बाहर का सर्कल जब ये कंप्लीट कर लेता है फिर ये इनर सर्कल में क्लीन करता है। तो ये अभी डॉग पर आ गया है वापस और अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसका डस्टबिन ओपन करके। आप भी सरप्राइज़ हो जाएंगे। सरफेस मुझे बिल्कुल साफ़ लग रहा था, मुझे लग रहा था झाड़ू की भी ज़रूरत नहीं है, बट इसमें जो जो डस्ट निकलती है वो आप देखकर सरप्राइज़ हो जाएंगे। सिर्फ एक रूम की डस्ट आप देख सकते हैं कितनी सारी है ये। ये देखिए, और बारीक बारीक रोएँ इसमें काफ़ी सारे आ जाते हैं। हेयर स्ट्रेन है, अगर आपके घर में पेट है या छोटे बच्चे हैं, छोटी छोटी चीज़ें गिराते हैं तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इनकेस आपके पास मेड भी है तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है।
अब मैं आपको ये कॉम्बो वाला बिन लगा के दिखा रही हूँ जिसमें आप वेट मॉपिंग कर सकते हैं। इसका जो ड्राई डस्टबिन है वो आप देख सकते हैं छोटे साइज़ का है। तो इसके होने से ये होता है कि जब आप पोछा भी करवा रहे हैं इससे और उसमें भी आपको कई बार मोटा कबाड़ा दिख जाता है तो वो उसको पहले वैक्यूम करता है, क्योंकि फ्रंट में आपका डस्टबिन लगा हुआ है, बैक साइड में मॉप लगा हुआ है जो वेट होता है, तो पहले वो ड्राई को कलेक्ट करेगा, उसके बाद वो मॉप करेगा। तो ये देखिए इसने मॉप करना शुरू कर दिया है। और मैंने जैसे कहा कि वुडन फ्लोरिंग पे तो अमेजिंग मॉपिंग करता है, आपको लगेगा नहीं कि आपको ज़रूरत है दोबारा करने की या किसी और की हेल्प की आपको ज़रूरत है, बहुत अच्छे से दोनों काम करता है ये। इस तरह का मैप ये फर्स्ट टाइम में बना लेता है और यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आप देख रहे हैं नीचे। इसमें फर्स्ट वाला है स्मार्ट क्लीनिंग, जिसमें कि ये पूरे घर को वन बाय वन क्लीन कर देता है जस्ट एक इंस्ट्रक्शन से। इसके बाद आता है डेजिग्नेटेड एरिया क्लीनिंग, उसमें आप किसी पर्टिकुलर एरिया को टारगेट करके इसको वहाँ पर भेज के क्लीनिंग करवा सकते हैं। साथ ही यहाँ पे आप सक्शन को बढ़ा या घटा सकते हैं। उसी तरह से वाटर फ्लो को भी आप कम ज़्यादा मीडियम कर सकते हैं, इतने लेवल्स में होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं येलो वाला पोर्शन इसने क्लीन किया है और यहाँ पर आप ये जो जिगजैग पैटर्न इसमें देख रहे हैं उससे आप देख सकते हैं कि इसने कहाँ कहाँ पर क्लीनिंग करी है, कौन सा एरिया छोड़ा है, वो सारी चीज़ें आपको मैप में दिखती रहती हैं। तो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट ये लगता है। यहाँ पर देखिए मैप को जैसे ही हम ओपन करते हैं हमारे पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, जिसमें आपको जो वाला रूम सेलेक्ट करना है उसको आप सेलेक्ट करके इसे वहाँ पे भेज सकते हैं या फिर एक साथ पूरे घर को भी क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कुछ एरिया हल्का सा ब्लू दिख रहा है रेड पैच के ऊपर, तो ये है अनंत के रूम का बेड जिसके नीचे की ये चला जाता है, तो इसको मैंने रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है। और यहाँ पर ये जो आप एक कोने पे जिगजैग पैटर्न देख रहे हैं ये मैंने इससे डेजिग्नेटेड क्लीनिंग कराई थी, तो जिस इस जगह से मैं इसको दूसरी जगह भेज रही हूँ वहाँ पे वो एरो आ गया है, तो अब ये स्टार्ट करेगा इस जगह की क्लीनिंग। तो इस तरह से अगर आपको लगता है कि किसी जगह पे अचानक आपको गंदा दिख रहा है तो आप उसको उस एरिया में भेजकर क्लीनिंग करा सकते हैं और ये वाली क्लीनिंग ये बहुत ही एफिशिएंटली करता है। तो इस तरह से ये देखिए आप मैप वो पुराना वाला हट गया है और यहाँ पे ये नया मैप बनना शुरू हो गया है। तो एक बार ये जो मैप सेव कर लेता है उसको आप सेव करके रखें और हर बार आप उसको यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से जोन वाइज से क्लीन करा सकते हैं, रूम वाइज करा सकते हैं, ओवरऑल क्लीनिंग तो करा ही सकते हैं। साथ ही आप किसी एरिया को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, नो मॉप एरिया या वेट आप कहीं पे नहीं कराना चाहते, कारपेटेड एरिया है तो उसको भी आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं या उसको इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं कि वहाँ पे वेट मॉप नहीं यूज़ करना है। इस तरह के काफ़ी सारे फीचर्स हैं, वो आप करते करते ही समझ पाएंगे। तो यहाँ पे जो लिविंग रूम का एरिया है ये इसने डिफरेंट कलर में किया हुआ है। इस तरह से ये हर एरिया को अलग-अलग सेक्शन में बांट सकता है और आप भी इसमें अलग-अलग सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। जैसे किचन में ही आप दो एरिया कर सकते हैं, यूटिलिटी का अलग और किचन का अलग। लिविंग रूम में भी डाइनिंग एरिया को अलग कर सकते हैं। तो आप इमेजनरी इसमें बाउंड्री वॉल कर सकते हैं तो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। बाथरूम के डोर कई बार ओपन रह जाता है और ये बाथरूम में घुस जाए तो उस तो उसको भी आप इमेजनरी वॉल क्रिएट करके रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह के काफ़ी सारे फीचर्स इसमें हैं जिसको आप जो आपका सेव्ड मैप है उसी में मॉडिफाई करके यूज़ कर सकते हैं। कई बार होता है कि हमें इस एरिया में नहीं भेजना पर्टिकुलर डे के लिए, तो उस तरह से आप उस पर्टिकुलर डे पे वहाँ रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से है। और इसको चार्जिंग डॉक पे भेजने के लिए भी जस्ट एक क्लिक करना होता है, ये चार्जिंग डॉक पर पहुँच जाता है। इसमें कोई प्रॉब्लम आती है, कहीं पर फंस जाता है या अटक जाते हैं इसके ब्रशेस, तो इसमें से खुद ही वो, ये वॉइस के थ्रू हमें बता देता है कि साइड ब्रश आप क्लीन कीजिए, रोलर ब्रश क्लीन कीजिए, या इसमें पानी कम हो गया है, सारी चीज़ें इंस्ट्रक्शन देता है। तो बहुत ही कन्वीनियंट है। ऊंचा नीचा कहीं पे है तो वहाँ पर पूरा चढ़ने की कोशिश करता है अपनी तरफ से, और कोई लाइट ऑब्जेक्ट है तो उसको अपने साथ ही लेके जाता है। तो आप कोशिश करें कि फ्लोर पे ऐसी कोई चीज़ नहीं हो जो उसको बॉदर करे। तो अगर इस तरह का कुछ नहीं है, इसको ओपन सरफेस मिलता है तो बहुत अच्छी क्लीनिंग करता है, सेटिस्फैक्ट्री क्लीनिंग है। इसमें कुछ चीज़ें हैं जो मुझे नहीं पसंद आती हैं, वो है कई बार बीच-बीच में इसका मैप है ब्लैंक हो जाता है, जो कि अगेन हमें रिटेन करना पड़ता है, बट इसमें सेव होता है उसे आपको करंट मैप में कन्वर्ट करना पड़ता है। ये मुझे एक थोड़ी सी प्रॉब्लम। ड्राई vacuuming इसकी एक्सलेंट है, बट वेट मॉपिंग के लिए मैं कहूँगी कि आपको कुछ कुछ सरफेसेस पे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, स्पेशली जब बहुत ज़्यादा ज़िद्दी दाग होते हैं उस टाइम पे। अगर आप अपने घर को सिर्फ मेंटेन करने के लिए इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो इससे बेस्ट कोई ऑप्शन नहीं है। मेड छुट्टी कर देती हैं तो ये बहुत अच्छा हेल्पिंग हैंड हो सकता है। और हल्का फुल्का जो आपका घर एक रहता है ना कि रेगुलर बेस की जो क्लीनिंग होती है उसे ये बहुत अच्छे से करता है। बट अगर कोई बहुत ज़्यादा ज़िद्दी दाग है तो उनको हटाने में इसको ऑब्वियसली थोड़ी सी प्रॉब्लम तो होती है। इनफैक्ट एक मशीन ही है। इस वीडियो में बहुत ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज में मैं नहीं गई हूँ क्योंकि वो सब तो आप ऑनलाइन पढ़ ही लेंगे। जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था प्रोडक्ट के साथ में वही मैंने शेयर किया, और अब ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है तो मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसका जो प्राइस वगैरह है वो सारा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आपको लिंक भी वहाँ पर प्रोवाइड कर दूँगी ताकि आप इसको चेक कर पाएँ इनकी ऑफिशियल साइट पे, अमेज़ॉन एंड फ्लिपकार्ट पे। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर वाइंड अप करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं, जितना मुझे पता होगा मैं आपके साथ ज़रूर इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से। तो बस आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.